दोस्तों, अक्सर लोग ट्विस्टर वगैरह, ट्विस्टर लीवो Dreem yuga के इंजन खोलते हैं तो अक्सर ये गलती करते हैं कि इसका देख रहे हैं सारों, सारे चैम्बर का बोल्ट वगैरह खोल दिया गया है, फिर भी चैम्बर ओपन नहीं आ, हो रहा है। तो ये दूसरे जगह से इंजन लेकर आए हैं, दूसरे गैरेज से हमारे पास आया है। तो यहाँ पर देख रहे हैं हथौड़े मारकर यहाँ भी पूरा दाग हो गया है। बहुत ज़्यादा इन लोग, इन्होंने इसे मारा, लेकिन फिर भी ये ओपन नहीं हुआ, खुला नहीं। तो इस जगह देख रहे हैं, यहाँ पे भी, इस जगह पे भी मारा गया है, ये भी टूट गया है, लेकिन फिर भी नहीं खुला। तो एक फ्रेंड ही खोले थे हमारे, जिनका गैरेज है, तो वो बोले कि ये ओपन नहीं हो रहा, खुल नहीं रहा, क्यों नहीं खुल रहा है, इसका क्रैंक ख़राब है, तो क्रैंक रिपेयर करना है इसका। तो इस कारण इंजन खोला जा रहा था इंजन बनाने के लिए, लेकिन ये चैम्बर खुल ही नहीं रहा था, ये बीच वाला चैम्बर जो है ये खुल नहीं रहा। तो अक्सर मैं देखता हूँ कि नए नए मैकेनिक जो हैं उन्हें ये दिक्कत होती है कि वो खोल नहीं पाते हैं। क्यों नहीं खोल पाते हैं? इस जगह पे देख रहे हैं, इस जगह पे ये पुश रड लगा हुआ है, इस जगह पे एक बोल्ट होता है, चैम्बर बोल्ट, जो कि पुश रड के कारण नज़र नहीं आता, पुश रड ऊपर से डाला हुआ रहता है इसलिए वो नज़र नहीं आता। तो ये पुश रड हम बाहर निकालेंगे ना, तो यहाँ पर ये टी बोल्ट हमें नज़र आएगा, और वो टी बोल्ट खुला हुआ ही नहीं है। मैं आपको दिखा रहा हूँ इसे खोल कर। अक्सर जो नए मैकेनिक होते हैं उन्हें दिक्कत होती है थोड़ी थोड़ी कभी कभी जानकारी नहीं होने के कारण। तो ये हमारे पास लेकर आए, तो इसमें ये चेम्बर बोल्ट खुला हुआ ही नहीं तो कहाँ से बाहर आएगा, इंजन ओपन ही नहीं होगा, चेम्बर खुलेगा ही नहीं। ये देख रहे हैं, मैं इसे निकालता हूँ बाहर। ये देख रहे हैं यहाँ पर एक बोल्ट लगा हुआ है, आठ का टी बोल्ट। ये जब तक नहीं खुलेगा तब तक इंजन खुलेगा ही नहीं। इन्होंने तो सोचा कि सारा बोल्ट हमने खोल ही दिया, जब सारा बोल्ट खोल दिया तो फिर ये खुल नहीं रहा, ऐसा क्यों? लेकिन सब बोल्ट खोलने के बावजूद एक बोल्ट बचा हुआ है, ये बोल्ट बचा हुआ है इसलिए ये इंजन खुल ही नहीं रहा है। इस कारण उन्होंने बहुत इसमें चोट भी मारी, जिस कारण ये खुला नहीं। अब हम इसे खोलेंगे, इसे खोलेंगे तो ये आसानी से पूरा चैम्बर बाहर आ जाएगा। ये मैं इसे बाहर निकाल ले रहा हूँ। तो आप भी ये गलती ना करें कि ये वो बाहर खुल नहीं रहा, चैम्बर खुल नहीं रहा, सारे बोल्ट हमने खोल दिया फिर भी बाहर खुल नहीं रहा चैम्बर, क्यों नहीं खुल रहा? तो ये देख रहे हैं, ये बोल्ट, इस बोल्ट के कारण ये खुल नहीं रहा था। चलिए अब हम इसे खोल लेते हैं। ये पूरा खुल गया है तो चैम्बर को बाहर निकाल लेते हैं। ये चैम्बर हमने बाहर निकाल दिया। तो मैं ये नए मैकेनिक लोग को टिप्स दे रहा हूँ कि यहाँ पर बोल्ट लगा हुआ होता है, जिस कारण इंजन नहीं खुल पाता, चैम्बर बाहर नहीं निकल पाता, इसका क्रैंक बनेगा। तो ये क्रैंक ख़राब भी है, ये क्रैंक इसका रिपेयर होगा।
ये क्रैंक रिपेयर होगा। और अक्सर लोग चोट वगैरह मारते हैं ना तो क्रैंक में भी मार देते हैं, जिसका, जिससे अगर क्लच साइड वाले तरफ़ मार दिया जाए तो उसका जो ऑयल, जो कनेक्टिंग में ऑयल जाता है वो जाना बंद हो जाता है और मैग्नेट साइड मार देने से उसका थ्रेड ख़राब हो जाता है। तो कभी भी क्रैंक में चोट ना मारे, आप पहले ये देखें कि वो खुल क्यों नहीं रहा, कहीं ना कहीं बोल्ट उतना भी जाम नहीं होता है चैम्बर, हल्का फुल्का ऊपर बाहर आएगा ही आपका, लेकिन बोल्ट लगे हुए के कारण वो बाहर नहीं आ रहा था। ये चैम्बर अप डाउन प्ले है, sorry crank up down play है, ऊपर नीचे प्ले है, ये ख़राब है, इसे रिपेयर करना होगा, इसलिए ये खोल रहे थे। तो अब इसे रिपेयर करके लगा दिया जाएगा। हालांकि ज़्यादा नहीं ठोका गया है चैम्बर में, वरना चैम्बर क्रैक होने का डर रहता है। चैम्बर में उतना एल्युमिनियम का होता है ना, तो उतना जाम नहीं होता है। तो ये क्रैंक बनेगा। कभी भी आप इंजन खोलें, कभी भी वो इंजन खुल नहीं रहा है, चैम्बर बाहर नहीं आ रहा, तो उसका कोई ना कोई रीज़न है, तभी वो बाहर नहीं आ रहा। ज़्यादा चोट वगैरह ना मारे। और नए मैकेनिक को मैं खासकर कहूँगा कि अगर आप क्रैंक का काम वगैरह करना है तो गियर पिनियन निकालें ही ना, वरना आपको दिक्कत होगी, फिटिंग में दिक्कत होगी। और अगर गियर में प्रॉब्लम है तभी गियर खोले, अगर गियर में प्रॉब्लम नहीं है तब कोई ज़रूरत नहीं है खोलने की। और जब भी आप गाड़ी खोले तो उसे ट्रायल ज़रूर लें। ट्रायल लेने से क्या होगा ना कि आपको पता चल जाएगा गियर में प्रॉब्लम है या नहीं है। कस्टमर जो बोल रहा है उससे उस पर सेटिस्फाई नहीं करें, आप खुद चलाकर ध्यान लगाएं कि किस जगह पे प्रॉब्लम है, हमें किस जगह पे खोलना है। तो इसका बैरिंग वगैरह तो सही है, सिर्फ कनेक्टिंग चेंज होगा, दोनों साइड का बैरिंग सही है और गियर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं इन्हें दे देता हूँ, ये अपना क्रैंक बनाएंगे, बाकी जो काम करना है ये करवाएंगे। तो एक छोटी सी गलती के लिए ये हमारे पास आई इंजन। और देख रहे हैं इस जगह पे भी लगता है थोड़ा बहुत ठोका हुआ है, इसे फिट मैं ही कर दूंगा, चैम्बर वगैरह मैं ही फिट कर दूंगा। इसका बीच में चैम्बर में पैकिंग नहीं लगा हुआ होता है, ये पूरा क्लीन करना होगा हमें और क्लीन करके हमें फिटिंग करना होगा। ठीक है दोस्तों, ये सारे चैम्बर को पैकिंग यहाँ पर लगा हुआ नहीं रहता है तो बॉन्ड लगा हुआ रहता है, तो उसे क्लीन करना पड़ेगा। और क्लीन करने के बाद ये सारा चैम्बर को वॉश करना पड़ेगा। वॉश करने के बाद इसे फिटिंग करना होगा। तो पहले इन्हें मैं क्रैंक दे देता हूँ, क्रैंक बनवा कर लाएंगे। तो इनका कहना है कि क्रैंक मैं बना कर लाता हूँ और आप फिट कर देना इसे। तो मैं इसे फिटिंग कर दूँगा। गियर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने उनसे पूछा तो गियर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, गियर को कोई मैं मैं खोलूँगा ही नहीं गियर में। और ये पूरा चैम्बर वगैरह क्लीन होगा। ये पुश रड इस जगह पर रहता है ना, इस जगह पर पुश रड लगता रहता है, इसलिए ये नज़र नहीं आता है टी बोल्ट, जिस कारण अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या करें, ये ओपन नहीं हो रहा। तो जब भी आप Dreem yuga वगैरह के इंजन खोले तो ये पुश रड ज़रूर हटाएं, उसके बाद।